हेलो स्टूडेंट, तो चलिए आज की इस वीडियो में क्लास इलेवेंथ मैथ की Exercise 1E का क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखते हैं। पढ़ते हैं क्या कह रहा है हमसे। क्या निम्नलिखित विज्ञापन एक समाचार पत्र में प्रकाशित हुआ था। क्या विज्ञापन था वो देखिए। विज्ञान के ऐसे अध्यापकों की आवश्यकता है जो भौतिक विज्ञान पढ़ा सके और क्रिकेट के प्रथम ग्यारह खिलाड़ियों को शिक्षित कर सके। इस महीने की तीस तारीख से पहले प्रधानाचार्य को प्रार्थना पत्र भेज दें। ठीक है, अब नीचे एक संकेत दिया हुआ है वो पढ़िए। कह रहा है विज्ञान के अध्यापकों के समुच्चय को समष्टि समुच्चय एम, भौतिक विज्ञान पढ़ाने वालों के समुच्चय को एन और क्रिकेट के खिलाड़ियों को शिक्षित करने वालों के समुच्चय को एफ मानकर वेन आरेख खींचो। आप इस संकेत को नोट कर लीजिए बहुत ध्यान से, इसी से आपका सवाल हल होगा। बहुत छोटा सा क्वेश्चन है, केवल दिया आपको बड़ा है। देखिए कैसे करना है। सॉल्व करने से पहले मैं आपको एक चीज बता दूं जो आपकी अगली एक्सरसाइज में भी बहुत ध्यान में देनी है आपको। देखिए, कभी अगर आपको दिया हुआ है ए समुच्चयों के लिए समुच्चय ए और बी और ए या बी, या जब आप क्वेश्चन पढ़ते हैं तो आपका निष्कर्ष निकलता है और या। फर्क तो आपको पता है, और का मतलब दोनों और या का मतलब दोनों में से कोई एक। ठीक है, तो इनमें कहाँ यूनियन होता है और कहाँ इंटरसेक्शन होता है, इस पे ध्यान दीजिए। कभी लिखा हो ए और बी तो यहाँ होता है आपका इंटरसेक्शन, और लिखा हुआ हो ए या बी तो यहाँ पर होता है आपका यूनियन। यहाँ पर कई लोग गलती करते हैं, वो लोग समझने में गलती कर देते हैं। कई बार वो ए और बी को यूनियन लिखते हैं और ए या बी में इंटरसेक्शन मान लेते हैं। ध्यान दीजिए, कभी निष्कर्ष में निकले ए और बी तो वहाँ होगा इंटरसेक्शन, निष्कर्ष निकले ए या बी में से कोई एक तो निष्कर्ष निकलेगा ए यूनियन बी। इसको आप नोट कर लीजिए, अगली एक्सरसाइज में भी आपके बहुत काम आएगी। अब इन्होंने हमें संकेत में क्या दिया था मैंने आपको दिखाया, अब आप देखिएगा बुक में कह रहा था विज्ञान के अध्यापकों के समुच्चय को समष्टि समुच्चय एम मान लो। यहाँ पर यू की जगह हम इसको एम लिख लेते हैं। ठीक है, भौतिक विज्ञान पढ़ाने वालों के समुच्चय को एन और क्रिकेट के खिलाड़ियों को शिक्षित करने वाले समुच्चय को एफ मान लिया। ठीक है, तो यहाँ पर इसको हमने एफ मान लिया और इसको हमने एन मान लिया। ठीक है, ध्यान दीजिएगा। अब ये हमसे कह रहे हैं कि हमसे क्या कह रहा है कि भौतिक विज्ञान पढ़ाने वाले वालों के समुच्चय को एन और क्रिकेट के खिलाड़ियों को शिक्षित करने वालों के समुच्चय को एफ मानकर वेन आरेख खींचो। अब ऊपर क्वेश्चन पढ़िए। क्वेश्चन में हमसे कह रहा था सभी आवश्यकताओं की पूर्ति करने वाले अध्यापकों को छायायित करो। सभी आवश्यकताओं की पूर्ति यानी हमें एक ऐसे अध्यापक को छायायित करना है समुच्चयों में जो भौतिक विज्ञान भी पढ़ा सके और क्रिकेट के खिलाड़ियों को शिक्षित भी कर सके। तो डैश की तो बात हो नहीं रही है, यानी हमें केवल वृत्तों में ध्यान देना है। हमें ऐसा अध्यापक देखना है जो भौतिक विज्ञान भी पढ़ा सके और क्रिकेट के खिलाड़ियों को शिक्षित भी कर सके। निष्कर्ष क्या निकला? और, यानी हमें चाहिए, यहाँ पर ए भी मैंने माना था, अब यहाँ एन और एफ है, तो हमें एन इंटरसेक्शन एफ को छायांकित करना है। अब एन इंटरसेक्शन एफ आपका कौन सा भाग हुआ? जो दोनों का कॉमन भाग हुआ, यानी कि ये होता है आपका एन इंटरसेक्शन एफ। बस इसको छायांकित कर देना है, हो गया आपका सवाल। ठीक है, काफ़ी छोटा सा सवाल था, बस मुझे आपको अच्छे से समझाना था इसलिए मैंने इसको इतना लंबा खींचा। हमें निकालना था एन इंटरसेक्शन एफ, इंटरसेक्शन के भाग को छायांकित कर दिया। ठीक है, तो अब अगले दो सवाल क्वेश्चन नंबर चौदह और क्वेश्चन नंबर पंद्रह आप लोगों के लिए पढ़कर मैं आपको सुना देता हूँ। कह रहा है मान लीजिए u बराबर one two three four five six seven eight nine, a बराबर one two three four, b बराबर टू फोर सिक्स एट और c बराबर थ्री फोर फाइव सिक्स, तो निम्नलिखित ज्ञात कीजिए। नीचे छः पार्ट में आपको ये सवाल दिया हुआ है और सभी मैं आपको सिखा चुका हूँ कैसे आपको ए डैश निकालना है, कैसे बी डैश निकालना है, कैसे आपको ए यूनियन सी का डैश निकालना है। पहले आपको ए यूनियन सी निकाल देना है, उसके बाद ए यूनियन सी के जो अवयव यू में यानी समष्टि समुच्चय में मौजूद हो उसको यू में से हटाकर शेष जो अवयव बचेंगे वो आपका ए यूनियन सी का होल डैश होता है। ऐसे ए यूनियन बी का डैश निकालना है, ए डैश का डैश, सीधा आंसर बता रहा हूँ, ए डैश का डैश बराबर हो जाएगा आपका ए के, यानी पांचवे का आंसर हो जाएगा वन टू थ्री फोर। छठवें में बी माइनस सी का डैश निकालना है, तो पहले तो बी माइनस सी निकाल लेना है, यानी सी का जो अवयव बी में हो उसे बी में से हटा देना है, उसके बाद जो बचे समुच्चय उसके अवयव ये जो समष्टि समुच्चय यू में मौजूद हो उन्हें यू में से हटा देना। तो सभी मैं आपको सिखा चुका हूँ, तो ये क्वेश्चन आपको खुद से करना है। अगला क्वेश्चन नंबर पंद्रह देखिए, कह रहा है यू बराबर one two three four five six seven eight nine, a बराबर टू फोर सिक्स एट, b बराबर टू थ्री फाइव सेवन, तो सत्यापित कीजिए। यहाँ पर हमें दो सवाल सिद्ध करना है, एल एच एस बराबर आर एच एस प्रूव्ड होगा। सिंपल, पहले में हमसे कह रहा है ए यूनियन बी का होल डैश बराबर A dash intersection B dash. तो देखिए ये चीज़ सेम हमने क्वेश्चन नंबर फाइव में की थी, ए यूनियन बी का होल डैश बराबर A dash intersection B dash, तो सेम वैसे ही आपको इसको कर लेना है। और इसी तरह इसका सेकंड पार्ट है, उसमें हमसे कह रहा है ए इंटरसेक्शन बी का होल डैश बराबर A dash union B dash, तो सिंपल आपको पहले ए इंटरसेक्शन बी निकाल लेना है, उसके जो अवयव यू में मौजूद हो उन्हें यू में से हटा देना है, और A dash union B dash में सिंपल आपको पहले ए डैश निकाल लेना है, फिर बी डैश निकाल लेना है और उनके सभी अवयवों को एक समुच्चय में कर देना है। तो I hope ये दो क्वेश्चन आप खुद से सॉल्व कर लेंगे।
अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन हमसे क्या कह रहा है। कह रहा है मान लीजिए कि किसी समतल में स्थित सभी त्रिभुजों का समुच्चय सार्वत्रिक समुच्चय यू है, तो यू हमारा क्या हो गया, किसी समतल में स्थित सभी त्रिभुजों का समुच्चय। यदि ए उन सभी त्रिभुजों का समुच्चय है जिनमें कम से कम एक कोण साठ डिग्री है, तो ए डैश क्या होगा। तो देखिए क्वेश्चन नंबर सोलह में हमसे कहा क्या है, ध्यान से देखिएगा। हमसे कह रहा है यू बराबर समतल में स्थित सभी त्रिभुजों का समुच्चय, समतल में स्थित सभी त्रिभुजों का समुच्चय, ठीक है। सॉरी पेन नहीं चल रहा। अगला ए बराबर क्या है, ए बराबर है, ए है उन सभी त्रिभुजों का समुच्चय जिनमें कम से कम एक कोण साठ डिग्री हो। तो अब दो समुच्चय हमें थ्योरी में लिखे हुए दिए हैं, तो इसका आंसर भी हम ऐसे ही कर देंगे। अब हमें करना क्या होता है, ए डैश निकालना है। तो ए के जो अवयव यू में होते हैं उन्हें हमें यू में से हटा देना होता है, ठीक है। तो यहाँ पर ए डैश आपका क्या हो जाएगा, ए डैश आपका हो जाएगा सभी समबाहु त्रिभुजों का समुच्चय, ठीक है। इसको आपको आंसर कर देना है। अब देखिए लास्ट क्वेश्चन नंबर सत्रह में हमारा रिक्त स्थान आपको भरने हैं। देखिए ए यूनियन ए डैश हमारा क्या हो जाएगा, ए डैश मतलब उन अवयवों का समुच्चय जो यू में, ए के उन अवयवों का समुच्चय जो यू में मौजूद ना हो, और यूनियन ए तो ये हमारा हो जाएगा यू, ठीक है। अगला हमसे कह रहा है फाई डैश यूनियन ए, तो फाई माने रिक्त समुच्चय, डैश से कोई मतलब है नहीं, तो यहाँ इसका आंसर हमारा हो जाएगा ए। अगले में हमसे कह रहा है ए इंटरसेक्शन ए डैश, मतलब ए डैश वो है जो यू में मौजूद ना हो ए के अवयव, और ए के अवयव मतलब दोनों के अवयव अलग अलग होंगे तो कॉमन अवयव कोई बनेगा नहीं, तो आंसर आएगा फाइव। अगला U dash intersection A, sorry dash नहीं है, you intersection A, हाँ ठीक है, you dash intersection A, तो you dash intersection A हमारा कुछ नहीं फाइव हो जाएगा, ठीक है। ये आपका क्वेश्चन नंबर सेवनटीन में आपको केवल रिक्त स्थान भरने थे, तो आप समझ कर भर सकते हैं।
या फिर अगर आप चाहें तो एक आप अपना समष्टीय समुच्चय यू मान लीजिए, जैसे मैंने आपको सिद्ध करने वाले सवालों में समझाया था, और एक आप ए मान लीजिए, उसी से ए डैश निकल आएगा, उसी से आपको सारे समझ में आ जाएंगे कैसे आपका ये यू आया, ये ए आया, ये फाई आया, ये फाई आया। ठीक है, इस तरह आप क्वेश्चन नंबर सेवनटीन कर लीजिएगा।